mithun Rashi वालों का आज का दिन यानी कि 23 December 2020 का दिन कैसा बीतेगा। लेकिन सबसे पहले मैं आपसे बात करने वाला हूं 23 December 2020 के पंचांग के बारे में। आज तिथि है नवमी, नक्षत्र है रेवती, पक्ष है शुक्ल पक्ष, दिन है बुधवार। आज के दिन सूर्य उदय का समय है सात बज के दस मिनट में, सूर्य अस्त का समय है पाँच बज के तीस मिनट में। आज का दिन काल है दस घंटे उन्नीस मिनट सोलह सेकंड का। महीना है मार्गशीर्ष। आज के दिन शुभ समय नहीं है, अशुभ समय शुरू होता है ग्यारह बज के उनसठ मिनट ए एम से बारह बज के बयालीस मिनट पी एम तक। राहु काल शुरू होता है बारह बज के बीस मिनट पी एम से एक बज के सैंतीस मिनट पी एम तक। दिशा शूल है उत्तर दिशा की ओर। तो ये था aaj ka panchang. इस वीडियो के अंत में आपके आने वाले समय का अनोखा टोटका, भाग्यशाली रंग और भाग्यशाली अंक है तो आप उसे भी देखें। लेकिन सबसे पहले इस वीडियो को आप लाइक कर दें, साथ में चैनल को सब्सक्राइब कर दें। इस वीडियो को बड़े ही ध्यान से आप सुनने का प्रयास करें। मित्रों, आने वाले समय के दौरान अगर आपके घर परिवार की बात करें तो घर परिवार के दृष्टिकोण से आपका समय आपका साथ नहीं देगा। आने वाले समय के दौरान आपके घर का माहौल बहुत ज़्यादा खराब रहेगा, क्योंकि संभावना है कि किसी छोटी मोटी बात को लेकर आपके घर परिवार के लोग आपस में तनाव पैदा कर लेंगे और इस कारण से आने वाले समय के दौरान आपका पारिवारिक जीवन बहुत ज़्यादा खराब होगा। मित्रों, आने वाले समय के दौरान अगर आपके धन संपत्ति की बात करें तो पैसों के दृष्टिकोण से आपका समय सामान्य रहेगा।
न ज़्यादा बेहतर न ज़्यादा खराब। मित्रों, आने वाले समय के दौरान अपने फिजूल खर्ची पे, अपने फालतू के खर्चों पे आपको ध्यान देना होगा, क्योंकि अगर आप ऐसा नहीं करते हैं आने वाले समय के दौरान अगर आप फिजूल खर्ची पे कंट्रोल नहीं करते हैं तो पैसों के मामलों में परेशानी का सामना आपको बहुत ज़्यादा करना होगा। मित्रों, आने वाले समय के दौरान अगर आपके स्वास्थ्य की बात करें तो स्वास्थ्य के दृष्टिकोण से आपका समय बहुत ज़्यादा बेहतर और शानदार है। आने वाले समय के दौरान आपके बॉडी में ऊर्जा का स्तर बहुत ज़्यादा ऊंचा होगा। आने वाले समय के दौरान आपका कॉन्फिडेंस लेवल बहुत ज़्यादा मजबूत होगा और इस कारण से आने वाले समय के दौरान आपके स्वास्थ्य के मामलों में कहीं कोई परेशानी नहीं होगा। तो इसके बाद बात करते हैं कि आने वाले समय के दौरान आपके लिए अनोखा टोटका, भाग्यशाली रंग और भाग्यशाली अंक क्या है। मित्रों, आने वाले समय के दौरान आपके लिए भाग्यशाली रंग है सिल्वर और सफ़ेद। आपके लिए भाग्यशाली अंक है दो यानी कि टू। तो इसके बाद बात करते हैं कि आने वाले समय के दौरान अपने समय को बेहतर और शानदार बनाने के लिए आपको क्या करना होगा। दोस्तों, आने वाले समय के दौरान तामसिक वस्तुओं का सेवन आपको नहीं करना है। अगर आप ऐसा करते हैं, इस टोटके को अगर आप आजमाते हैं तो आपका आने वाला समय बहुत ज़्यादा बेहतर और शानदार होगा। तो इस वीडियो को आप लाइक कर दें, साथ में चैनल को सब्सक्राइब कर दें, इस वीडियो को आप हर जगह शेयर कर दें। धन्यवाद।